कभी भी किसी भी नाम के पीछे आप मत भागा करिए, क्योंकि जो सेक्टर आगे जाता है, जो कंपनी आगे जाती है, वो किसी प्रमोटर की वजह से नहीं, वो अपने काम की वजह से आती है, वो अपने जो आप मैनेजमेंट देखते हो कंपनी का उसकी वजह से जाती है। अगर आप सोचोगे कि कोई एक पर्सन आएगा उसमें रुपया लगाएगा तो कंपनी आगे ऊपर चली जाएगी, तो हाँ जाएगी, बिल्कुल जाएगी, क्योंकि उस प्रमोटर में इतनी हिम्मत है कि वो कंपनी को ऊपर ले जा सके, लेकिन एक टाइम पे वो नीचे भी आ जाएगी। तो इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा प्रिपेयर रहना चाहिए, क्योंकि कभी भी आप देखोगे बहुत बड़े जो प्रमोटर होते हैं, बहुत बड़े बड़े जो बिजनेसमैन होते हैं, वो किसी एक कंपनी को, छोटी सी कंपनी में रुपया लगाएंगे तो स्टॉक जो ऊपर भागेगा उसी स्पीड से आप देखोगे नीचे भी आएगा। इसीलिए मैं कहता हूँ कोई भी कंपनी में अगर आप रुपया लगाते हो, देखिए वो सेक्टर, वो इंडस्ट्री आगे जाने वाली है क्या आने वाले टाइम में। आप इस तरीके से देखिए कि आने वाले टाइम में क्या ग्रोथ होगी इसके लिए, क्या लोग इस कंपनी का प्रोडक्ट लेंगे, क्या कंपनी का मैनेजमेंट अच्छा है, ये चीज़ें आपको देखनी चाहिए, ना कि कि आप किसी एक प्रमोटर को देख लें। या मैं कहना तो नहीं चाहता हूँ, देखिए कोई भी हो, मिस्टर राकेश झुनझुनवाला जी हों या MUKESH AMBANI जी हों या कोई भी हो, राधा कृष्ण दमानी जी हों, तो कोई भी हो, आपको प्रमोटर को देख के कभी भी कंपनी में रुपया नहीं लगाना चाहिए। मिस्टर राकेश झुनझुनवाला जी या MUKESH AMBANI जी, राधा कृष्ण दमानी जी, अगर इनकी बात करें तो ये भी ये नहीं देखते कि किसी अगले आदमी ने रुपया लगाया है तो मैं लगाऊंगा। ये अपने बलबूते पे रुपया लगाते हैं कि मुझे कंपनी में ये चीज़ पसंद आई है तभी मैं कंपनी में रुपया लगाऊंगा। अगर मुझे कंपनी का मैनेजमेंट नहीं पसंद, कोई भी दुनिया में सब लोग अगर रुपया लगा दें, मैं नहीं लगाऊंगा। ये इनकी स्ट्रेटजी होती है। ये नहीं कि थर्ड पर्सन ने अगर लगा दिया तो मैं भी लगा देता हूँ, जो कि आप सोचते हो कि अगर इन्होंने लगा दिया तो मैं भी लगा दूंगा, अगर थर्ड पर्सन ने लगा दिया तो मैं भी लगा दूंगा, ये नहीं चलता। यहाँ पे आपको फंडामेंटली एनालाइज करना चाहिए हर एक कंपनी को, ओवरऑल इंडस्ट्री को देखना चाहिए कि आने वाले पाँच से दस सालों में कंपनी या इंडस्ट्री किस तरीके से ग्रोथ करने वाली है, क्या इसका भविष्य है आने वाले टाइम में या नहीं। अब देखिए ये सारी बातें मैं आपको क्यों बताता हूँ, क्योंकि आप जो देखोगे कि एक छोटी सी कंपनी आपको देखने को मिल रही है, वो आप देखोगे MUKESH AMBANI जी उसे खरीदने जा रहे हैं। अब कंपनी को तो खरीदने नहीं जा रहे, लेकिन बचाने की यहाँ पे पूरी कोशिश की जा रही है। यहाँ पे आप देखोगे Reliance is partnering with Asset Care and Reconstruction Enterprises Limited to bid for the company under a court appointed bankruptcy resolution process. अब ये देखिए रिजोल्यूशन प्रोसेस क्या होता है, इसे हम कहते हैं आरपी। रिजोल्यूशन प्रोसेस किसी भी टाइम आपको देखने को नहीं मिलेगा। जब आप देखोगे कोई कंपनी बहुत ज़्यादा डूब जाती है, बहुत ज़्यादा इस पर डेप्ट हो जाता है, तब ये आते हैं, रिजोल्यूशन प्रोसेस तब आती है और ये कंपनी को बचाने के लिए काम करती है, या फिर एक राहत दिलवा देती है कंपनी को कि आपको केवल इतना ज़्यादा डेप्ट पे करना है, उसके बाद आप जो भी है जीरो पे आ जाओगे।
जीरो पे मतलब आपका डेप्ट खत्म हो जाएगा। तो ये जो रेजोल्यूशन प्रोसेस है ये कंपनी को बचाने के लिए भी काम करते हैं। हो सकता है कंपनी को बोलते हैं कि अब आप काम बंद करो, आपसे हो नहीं पा रहा, आप इस कंपनी को बंद कर दो, कोई और काम आप करने लगो। तो या तो ये कंपनी को बंद करवा देते हैं या फिर कंपनी को एक चांस देते हैं कि आप एक काम कीजिए, थोड़ा सा आपको हम रिलैक्सेशन देते हैं और आप जो डेप्ट है वो चुका दीजिए, थोड़ा कम कर देंगे डेप्ट को, तो आपको इतना परसेंटेज चुकाना है, उसके बाद कंपनी को फिर से आप खड़ा कर सकते हो। तो ये सारी चीज़ें की जाती हैं रेजोल्यूशन प्रोसेस के द्वारा। और अगर आप देखोगे MUKESH AMBANI जी RELIANCE की तरफ से, अगर आप देखोगे RELIANCE INDUSTRIES की तरफ से ये पार्टनर करना चाह रहे हैं, पार्टनर का इन्होंने हाथ बढ़ाया है सिंटेक्स इंडस्ट्रीज़ के साथ। सिंटेक्स इंडस्ट्रीज़ ये आपको टेक्सटाइल में देखने को मिलती है और इंडियन टेक्सटाइल में अगर आप देखो सिंटेक्स इंडस्ट्रीज़ पहले बहुत ऊपर चली गई थी, अब धीरे धीरे भी ये नीचे आ चुकी थी। ऑलमोस्ट आप देखोगे स्टॉक जो था बहुत ही नीचे आ चुका था, फिर से इसमें रिवर्सल देखने को मिला, तो आपको नाइन रुपीज़ पर ये अभी फ़िलहाल देखने को मिल रहा है, जो कि आप देखोगे केवल और केवल MUKESH AMBANI जी की बदौलत ही ये नौ रुपये पर पहुंचा है। पहले ये चार पाँच तीन दो रुपये पे चल रहा था, क्योंकि इसी लेवल पे ये आपको बहुत ही लंबे टाइम से देखने को मिलेगा। हालांकि MUKESH AMBANI जी की जैसे ही न्यूज़ आती है कि ये इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं, तो ये स्टॉक भागना स्टार्ट कर देता है और बहुत ही स्पीड में ये भाग जाता है। तो हमेशा आप ये देखिए, कोई भी अगर प्रमोटर बड़ा आता है तो स्टॉक भागेगा, बिल्कुल भागेगा, क्योंकि उनके पास रुपया है, वो लगा देंगे। उनकी जो इमेज है मार्केट में वो इतनी हो चुकी है कि वो स्टॉक भागेगा। लेकिन अगर बात करें कि क्या वो हमेशा ही भागता रहेगा, तो ये पॉसिबल नहीं है। हालांकि मैं ये नहीं कहता कि यहाँ पे बिल्कुल ही विरोध नहीं कर रहा हूँ मैं कि आपको इसमें इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए। देखिए आप जो देखोगे एक साल से अगर आप डेटा देखिए, पूरे एक साल का डेटा देखिए, ऑलमोस्ट आपको कंसोलिडेट होता ही देखने को मिलेगा तीन चार तीन चार रुपये पे। लेकिन जैसे ही यहाँ पे न्यूज आती है तो ये स्टॉक डायरेक्ट भाग जाता है। कितने? बारह रुपये पे, बारह रुपये पे ये जाके रोकता है। फिर आप देखोगे थोड़ा नीचे आता है, आप इसमें आप देखोगे थोड़ा सा नीचे ही देखने को मिल रहा है। हालांकि अब कंपनी में आपको रेजोल्यूशन प्रोसेस देखने को मिल रही है, जो कि कंपनी को बचाने के लिए एक काम कर सकती है। हो सकता है कंपनी के कुछ चीज़ें आपको जो देखोगे थोड़ी सी आपको यहाँ पे कंप्रोमाइज़ होती हुई देखने को मिले, वो बताएं आपको कि कंपनी को किस तरीके से मैनेज करना है, किस तरीके से आपको डेप्ट पे करना है। अगर एक टाइम पे आप देखोगे का स्टॉक जो आप देखोगे एक टाइम पे पहुंच चुका था इसका two fifty rupees, two fifty plus rupees पे ये पहुंच चुका था, जो कि बहुत ही शानदार इस टाइम पे आपको पीक पे देखने को मिल रहा था स्टॉक। उसके बाद टू थाउजेंड एट के बाद फिर से ये नीचे आता हुआ देखने को मिला। अगर आप देखोगे फिफ्टी रुपीज़ के आसपास देखने को मिला, फिर से इसने बाउंस बैक किया और टू हंड्रेड पे टच किया।
अब लगातार नीचे आया, फिर से इसने बाउंस बैक किया और हंड्रेड पे देखने को मिला। हालांकि यही कंडीशन आपको फ़िलहाल देखने को मिल सकती है, हो सकता है कि इस कंपनी का मैनेजमेंट है वो सुधर जाए और अच्छे तरीके से काम करने लगे, कंपनी का डेप्ट भी रिड्यूस हो जाए, तो उसके लिए भी काम हो सकता है और ये स्टॉक फिर से आपको पचास सौ रुपये तक जाता हुआ देखने को मिल सकता है। लेकिन मैं ये नहीं कहता कि आप इसमें सारा रुपया लगा दो अपना। हाँ, अगर आप चाहो तो थोड़ा सा रुपया पाँच सौ, पाँच सौ रुपये, हज़ार रुपये लगा सकते हो, उससे आपको समझ में आ सकता है कि किस तरीके से स्टॉक मार्केट में रुपया बनाया जाता है। लेकिन कभी भी आप किसी कंपनी में रुपया लगाते हो, कभी भी आपको प्रमोटर नहीं देखने, क्योंकि अगर एक और कंपनी की मैं बात करूं तो उसका आप देखोगे MUKESH AMBANI जी की न्यूज़ आई थी तो वो स्टॉक आपको बहुत ही स्पीड में भागते हुए देखने को मिला और जैसे ही प्रमोटर का काम हो गया, प्रमोटर ने रुपये बना लिए। मैं ये नहीं कह रहा कि किसने बनाए, क्योंकि प्रमोटर तो बहुत सारे होते हैं, तो उन्होंने जैसे ही रुपये बनाए उन्होंने यहाँ पे सेलिंग स्टार्ट कर दी और फिर से स्टॉक आपको इसी लेवल पे देखने को मिलने लगा। तो हमेशा यही होता है, अगर आप सोचें कि प्रमोटर ने रुपये लगा दिए तो स्टॉक हमेशा बढ़ता ही जाएगा, तो ये नहीं होता है, ऐसा नहीं होता। MUKESH AMBANI जी की खुद की भी कंपनी है RELIANCE INDUSTRIES, वो अभी उसी में आपको ध्यान देते हुए देखने को मिलेंगे। हालांकि सिंटेक्स इंडस्ट्रीज़ को अगर ये एक्वायर कर लेते हैं तो इसमें भी ध्यान देंगे, लेकिन आपको कभी भी आंखें बंद करके रुपया नहीं लगाना है। मैं हमेशा आपको सजेस्ट करता हूँ थोड़े से फंडामेंटल देखिए, कंपनी का वैल्यूएशन देखिए, बैलेंस शीट देखिए, फिर अगर कंपनी आपको अच्छी लगती है तब आप रुपया लगाइए, ना कि ये सोचकर कि प्रमोटर इस कंपनी को खरीदने जा रहे हैं या फिर इसमें रुपया लगाने जा रहे हैं तो मैं भी रुपया लगा देता हूँ। ये आपको नहीं करना है और हमेशा आपको सतर्क रहना है, थोड़ा अच्छे से एनालाइज करना है कंपनी को कि कंपनी ने ओवरऑल कुछ पास्ट फाइव ईयर में, पास्ट थ्री ईयर में किस तरीके का परफॉर्मेंस दिया है, उसके बेसिस पे आपको कंपनी में इन्वेस्टमेंट करना है। तो बात करें अगर सिंटेक्स इंडस्ट्रीज़ की, करेंटली आपको दस रुपये पे देखने को मिल रहा है और जो आप देखोगे इसने जो हाई लगाया है फिफ्टी टू वीक का, ये आप देखोगे थर्टी रुपीज़ पे देखने को मिल रहा है। फिफ्टी टू वीक का लो three point two five rupees आपको देखने को मिल रहा है। तो इस तरीके से आपको ये स्टॉक देखने को मिलता है। अगर वहीं पे बात करें लास्ट फाइव डेज़ की, वन डे की, तो आप देखोगे ये हमेशा अपर सर्किट या लोअर सर्किट में ही आपको देखने को मिलेगा। लोअर सर्किट या अपर सर्किट यही चलता रहता है इस स्टॉक में, क्योंकि आप देखोगे ये जो स्टॉक है लगातार कंटिन्यूसली ये बढ़ा था, उसकी वजह से आपको इसमें अपर और लोअर सर्किट ही देखने को मिल रहे हैं फिलहाल। तो ये सारी चीज़ मुझे बतानी थी आपको कि किस तरीके से आपको डिसीजन लेने कि प्रमोटर्स अगर किसी कंपनी में रुपया लगाते हैं तो आपको लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए। मैं समझता हूँ कि आपको जवाब मिल गया होगा कि आपको किस तरीके से कंपनी में रुपया लगाना है। और अगर आपने अभी तक डीमैट अकाउंट नहीं बनाया तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। आप स्टॉक पे आप अपना फ्री में डीमैट अकाउंट बना सकते हो, टोटली फ्री आपको डीमैट अकाउंट यहाँ पे देखने को मिल रहा है आप स्टॉक में। तो जाइए अपना डीमैट अकाउंट बनाइए और अपनी इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कीजिए।